गांव में जब बल्ब जलता है ना तो नीतीश कुमार जय बोलता है। लोग लोग को लगता है पंखा चलता है ना तो लगता है नीतीश कुमार की जय।
जी।
कोई प्यार करे या घृणा करे, नीतीश कुमार को Bihar की राजनीति में इनकार नहीं कर सकता। जाति को भी समाज बता दिया जाता है।
जी।
ये तो हम लोग नहीं पढ़े थे भाई, अभी तो नया राजनीति के पाठशाला में देखते हैं कि फलना समाज है। तो आप जनसंख्या नियंत्रण जैसे महत्वपूर्ण सामाजिक दायित्व का निर्वहन करिएगा कि नहीं?
जी।
और ये राजनीतिक प्रताड़ना राजद के बड़े नेता लगातार झेल रहे हैं, लेकिन उसके बावजूद जयकारा कर रहे हैं।
नमस्कार, Bihar के डिजिटल मीडिया का जनक Bharat Live भी देख रहे हैं आप। जदयू के कदावर नेता और प्रवक्ता Neeraj कुमार जी अभी हमारे साथ मौजूद हैं। जदयू के भीतर गुटबाजी की खबर आ रही थी, विपक्ष के लोग पहले लगा रहे थे, लेकिन अब तो खुल करके राजद में सामने आ गया है। राजद में बड़ी टूट हुई है। जैसे ही जो छात्र के प्रदेश अध्यक्ष थे उनको हटाया जाता है पद से, लोजपा का दामन थाम लेते हैं और फिर से बगावत छेड़ देते हैं। क्या देखते हैं, कैसे देखते
जनता दल यू जदयू यूनाइटेड है।
हैं? जी।
अभी सब भ्रम व्रम फैलाने की कोशिश होता है। यहाँ तो एक नेता है माननीय नीतीश कुमार जी, उनके नेतृत्व में पार्टी में समाज के तमाम तबके के कार्यकर्ता हैं।
जी।
तो हमारी पूंजी तो वही है और हमारी पूंजी काम है, काम के बदौलत। अब राष्ट्रीय जनता दल का वो अंदरूनी मामला है, लेकिन मैंने कल जो देखा कि लोकतंत्र की बात भी राजद में की जाती है। लोकतंत्र में जिसको जहाँ मर्जी होगा जाएगा, मानी पारिवारिक तंत्र वाला पार्टी भी लोकतंत्र की बात करने लगा।
जी।
मैं देखा कि प्रतिक्रिया पूछा गया कि लोग, तो कहा गया कि लोकतंत्र है, कोई कहीं जा सकता है। अरे पारिवारिक लोकतंत्र वाली पार्टी है, नहीं तो आखिर क्या गुनाह है?
जी।
जगता बाबू का क्या गुनाह है? राम माननीय रामचंद्र पूर्वे जी का क्या गुनाह है? माननीय शिवानंद तिवारी जी का क्या गुनाह है? अनुभव है, वरीयता है, सब कुछ है, लेकिन वो विधायक दल के नेता हो सकते हैं कभी?
जी।
ये भूतो न भविष्यति, न स्वप्न में भी नहीं सोचना।
जी।
और ये राजनीतिक प्रताड़ना राजद के बड़े नेता लगातार झेल रहे हैं, लेकिन उसके बावजूद जयकारा कर रहे हैं।
जी।
इसलिए यह उनका अंदरूनी मामला है। लेकिन राष्ट्रीय जनता दल का जो मूल चरित्र है वह है पारिवारिक लिमिटेड कंपनी, पारिवारिक लोकतंत्र, जिसको जब मौका मिलेगा पहले परिवार, तब तीसरे दर्जे पर रहिएगा, चौथे पायदान पर, जहां मर्जी करे वहां रहिए, लेकिन जयकारा करना होगा।
जी। वो जहाँ गए हैं वहाँ भी तो फिर परिवारवाद से भी छूट करके बने।
नहीं देखिए, वो कहाँ गए हैं ये अलग मामला, प्रतिक्रिया मैंने देखा।
जी।
मेरा सवाल प्रतिक्रिया पर है कि भाई जो कहा गया कि लोकतंत्र में सबको जाने की, जहाँ जाना है, मतलब भाई लोकतंत्र का भी शब्दावली का इस्तेमाल राजद में होने लगे तो ये तो दुनिया का आठवां नहीं नौवां आश्चर्य है ये।
जी। जी। जातीय जनगणना के मसले पर देखा जाता है कि नीतीश कुमार के समर्थन में, नीतीश कुमार के सानिध्य में सभी दल के प्रतिनिधि जा करके मिलते हैं, लेकिन मिलने के साथ ही Bihar आने पर Janak Ram जी, जीतन राम मांझी जी सबके सुर बदले हुए नजर आते हैं, आपस में भिड़ते हुए नजर आते हैं।
नहीं नहीं, देखिए, जातिगत जनगणना Bihar जैसे राज्य के लिए तो और आवश्यक है, क्योंकि हम समाज के तमाम तबके के लिए काम करते हैं।
जी। जी।
और मानव विकास सूचकांक माने शिक्षा, स्वास्थ्य जैसी बुनियादी सुविधाओं में अभी भी इतना काम करने के बाद गैप है, तो आखिर क्यों है?
जी।
आप बजटिया आवंटन करते हैं और इस बात को तो सब कबूल करिएगा ना कि जाति एक सच्चाई है, इससे कोई इनकार नहीं कर सकता है, चाहे जितना जिसको प्रवचन देना हो, लेकिन चुनाव हो, राजनीतिक दल हो, उस सब उस नज़रिए से देखते हैं।
जी। जी।
अब तो नया नज़रिया एगो आ गया है कि जाति को भी समाज बता दिया जाता है।
जी।
ये तो हम लोग नहीं पढ़े थे भाई, अभी तो नया राजनीति के पाठशाला में देखते हैं कि फलना समाज है ये। अरे तो अगर आपको काम करना है, नहीं काम करना है तो अलग विषय है, तो काम करना है तो सबके जीवन स्तर को बढ़ाना होगा ना।
जी।
अगर आप स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड का आंकड़ा निकाल करके देख लीजिए कि समाज के विभिन्न तबके के जो बेटियां हैं और बेटे हैं, उस लाभ लेने में भी गैप है भाई।
जी। जी।
क्यों गैप है आखिर? ये तो मानसिक जड़ता है, सामाजिक जड़ता है कि सरकार सुविधा दे रही है तो लड़के ज़्यादा उसके लाभुक हो रहे हैं, चाहे वो सामान्य समुदाय के हों, पिछड़े समुदाय के हों, अति पिछड़े के हों, दलित के हों या एसटी समुदाय के हों, एससी एसटी दोनों का।
जी। जी।
तो ये कारण क्या है? इसका मतलब कि जेंडर की समानता भी नहीं कर पाए आप।
जी।
आज़ादी के इतने लंबे अरसे के बाद जेंडर की समानता नहीं कर पाए और जातिगत जनगणना का आरक्षण से कोई लेना देना नहीं होता है।
जी।
तो अब ये सुर क्यों बदलेंगे जब विधानमंडल का सर्वसम्मत प्रस्ताव है? जब आप आदरणीय प्रधानमंत्री जी से हम लोगों ने निवेदन किया, सब लोगों ने निवेदन किया, तो जो सदन का प्रस्ताव है वही होता है।
जी।
रामायण, बाइबिल और कुरान शरीफ का वाक्य है कि जातिगत जनगणना होगी तो समाज के अंदर में जो, अब ऐसा जातिगत जनगणना में क्या क्या आएगा, सामाजिक, आर्थिक सारे मामले आएंगे ना, तो उन सारे बातों की चर्चा होगी तो देश तो जानेगा तो कम से कम कि भाई इतना, इतनी सुविधाएं दी गई उसके बावजूद क्यों नहीं स्तर उठ रहा है।
जी। जी।
आखिर कहीं ना कहीं कारण है। संख्या बल की जानकारी नहीं रहेगी, बजट में आवंटन करते रहिए, योजना बनाते रहिए, तो एक सीमित ताकत तक ही वह पहुंच पाता है।
जी। जी।
समाज के सब तबके को हम लोगों ने आच्छादित किया। Bihar एक ऐसा राज्य है जहां समाज का कोई तबका नहीं कह सकता है कि उसके लिए सरकार की योजनाएं क्रियान्वित नहीं है।
जी।
ये चुनौती है, इस चुनौती में एक दूसरे का के खिलाफ नहीं मामला है, बल्कि ये विधानमंडल का सर्वसम्मत प्रस्ताव है।
BJP कोटे से प्रतिनिधित्व Janak Ram ji, वे बार बार अपने प्रेस कॉन्फ्रेंस में दोहरा रहे थे इस बात को कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के सानिध्य में विकास हुआ है, तो मुख्य लड़ाई जो है विकास वर्सेस जातिवाद की है। तो ये देखना होगा, कुछ जो दल हैं वो हमेशा जातिवाद की बात करते हैं, जाति का ठेका लेकर रखते हैं।
दली, दलीय आधार पर आप जो भी बोल लीजिए, विकास किसके लिए है?
जी।
समाज के तमाम तबके के लिए ना।
जी।
जब मैं बता रहा हूं कि बेटा और बेटी जो सामाजिक समानता की बात है, जब उसी में अंतर विरोध अंतर अब तक कायम है, तो इसका मतलब क्या है कि जो संख्या बल है उस संख्या बल के अनुकूल योजना क्रियान्वित होती है, वह बराबरी का दर्जा क्यों नहीं पा रही है?
जी।
इसका मतलब कहीं नहीं जड़ता है, तो उस जड़ता को तोड़िएगा ना।
जी।
और विकास किसके लिए? विकास सबके लिए। अगर कोई व्यक्ति शिक्षित हो जाए तो आप जनसंख्या नियंत्रण जैसे महत्वपूर्ण सामाजिक दायित्व का निर्वहन करिएगा कि नहीं?
जी।
अगर वो अशिक्षा रहेगी, मूल कारण क्या है? अशिक्षा। अगर किसी को, को आर्थिक परेशानी है, उसकी आर्थिक परेशानी नहीं दूर करिएगा, उसकी सामाजिक परेशानी नहीं दूर करिएगा, तो उन योजनाओं का लाभ जो उसको मिलना चाहिए जिस रूप से, मानसिकता से नकारात्मक भाव में नहीं, इसको सकारात्मक भाव में देखे जाने की जरूरत है।
जी। अक्सर ये देखा जाता है कि BJP जब भी विकास की चर्चा करती है तो मुख्यमंत्री नीतीश कुमार का नाम लेने से परहेज करती है। कल भी ये देखा जा रहा था।
अरे हम नहीं जानते हैं कि क्या है। एनडीए के नेता कौन है? माननीय नीतीश कुमार जी।
जी।
2020 का चुनाव किनके नेतृत्व में लड़े? माननीय नीतीश कुमार जी। 2015 का नेतृत्व महागठबंधन किसके नेतृत्व में लड़ा? 2005 का चुनाव, 2010 का चुनाव। अरे Bihar की जनता को एहसास है, गांव में, गांव में जब बल्ब जलता है ना तो नीतीश कुमार जय बोलता है।
जी।
लोग लोग को लगता है पंखा चलता है ना तो लगता है नीतीश कुमार की जय।
जी।
कोई प्यार करे या घृणा करे, नीतीश कुमार को Bihar की राजनीति में इनकार नहीं कर सकता।
कोई प्यार करे या घृणा करे, नीतीश कुमार जी Bihar की राजनीति में हर जगह हैं, कोई इनकार नहीं कर सकता। जुड़े हैं Bharat Live के साथ, खबरों का सिलसिला लगातार जारी है। बहुत बहुत।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो सब्सक्राइब बटन दबा के चैनल के सब्सक्राइब कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।